धन्तेरस पर इन पाँच राशी के लोगों की बदलेगी किस्मत लक्षमी कुबेर सास्थ मिलकर बनाएंगे इन्हें धन्वार धन्तेरस पर इस बार धन्लाप की द्रिश्टी से बहुत खास योग बनने जा रहा है जो की कुछ राशियों के लिए धन्मे वृद्धी करने वाला माना जा रहा है न्याय और कर्म के देटा जो की इस वक्त अपनी राशी मकर में वक्ली चाल से चल रहे हैं 23 अक्टूबर को धन्तेरस के दिन मारगी हो जाएंगी यानि की शनी अपनी राशी मकर में 23 अक्टूबर से सीधी चाल में चलना आरंभ कर देंगे शनी का मारगी हो जाना कुछ राशियों के लिए बहुत ही अच्छा माना जा रहा है इन्हें करियर और रुपए पैसे के मामले में इस दोरान विशेश लाब होने की उम्मीद है दीपावली से पहले धंतेरस पर इस बार कुछ राशियों के लिए बहुत ही खास योग बनने जा रहा है धंतेरस पर शनी अपनी ही राशी मकर में मारगी चाल से चलना आरंफ करेंगे शनी की सीधी चाल कुछ राशियों को धन संपत्ती प्रदान करने वाली मानी जा रही है आये जानते हैं कि कौन सी राशियों को शनी की सीधी चाल से लाब होने जा रहा है मेश राशी कारोबार में प्रगती होगी मेश राशी के लोगों के लिए शनी का बारगी हो जाना बहुत ही विशेश लाब देने वाला माना जा रहा है शनी के प्रभाव से मेश राशी के लोगों को धंतिरस पर धनलाब होगा और कारोबार में प्रगति होगी जो लोग धादू का कारोबार करते हैं, उनके लिए ये वक्त अच्छी कमाई वाला हो सकता है इसके साथ ही जो लोग बिजली के उपकरणों और वाहन के कारोबार से जुड़े हैं, उनके लिए भी ये वक्त अच्छे काम धंदे वाला हो सकता है वस्तों के कारोबार में भी लाव होगा सिंग राशी करियर में सुनहरे अफसर सिंग राशी के लोगों को ढईया के बावजूद इस गोचर से फायदा होगा शनी के मारगी होने से आपको धन के मामले में लाव होगा और आपके सभी रुके हुए कार पूर्ण होंगे आपके राशी पर धाया लगी होने के बाद भी आपकी आंधनी बढ़ेगी हलाकि इस वक्त आपके हाथ से खर्च भी अधिक होगा करियर के मामले में आपको सुनहरे मौके प्राप्त हो सकते हैं और आपको नौकरी का कहीं से शांदार ओफर भी प्राप्त हो सकता है तुला राशी अकस्मात धन की प्राप्ती तुला राशी के लोगों को दीपावली से पहले खास लाब होने जा रहा है शनी आपकी कुंडली के चौते भाव में मारगी होने जा रही है और इस गोचल के प्रभाव से तुला राशी के जातकों की आई में अचानक से व्रिद्धी होने जा रही है आपको अकस्मात कहीं से धन की प्राप्ती हो सकती है इस राशी के लोगों के लिए धनतेरस पर सोना खरीदना बहत शुप माना जा रहा है संतान की तरक्की की नई राहे खुलने से आपको भी प्रसनता होगी वरिश्चिक राशी वाहन सुप की प्राप्ती वहीं वरिश्चिक राशी के लोगों के लिए शनी का मार्गी होना बहुत ही लखी साबित हो सकता है आपको इस दोरान वहन सुख की प्राप्ति हो सकती है वहीं जमीन और जायदात के मामले में भी आपको अपेक्षा से अधिक लाप होगा आपकी आय में व्रधी होगी और सुख साधनों की प्राप्ति होगी भाई बेहनों से हर प्रकार का सुख और सहयोग प्राफ्थ होगा इस वक्त आपके द्वारा की जाने वाली यात्रा भी लाफ देने वाली हो सकती है कारुबार में महनत अधिक करनी पर सकती है लेकिन योजनाय सफल होने से महनत का लाफ प्राफ्थ हो जाएगा मीन राशी, हानी बदरजाई की लाप में मीन राशी के लोगों के लिए शनी का मारगी होना बहुत ही फायदेवन होने जा रहा है आपको करियर में कई सुनेरे अफसर प्राफ्थ हो सकते हैं तो वहीं इस वक्त आपका तीर सियात्रा पर जाने का कारक्टम भी बन सकता है। जिन लोगों को कारुबार में अभी तक हानी हो रही थी, उन लोगों का शनी के शुप प्रभाव से अब अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। आपको तनाफ से मुक्ती मिलेगी और घर में चल रही समस्याओं का भी अंत होगा। नौकरी और व्यापार दोनों में ही सफलता प्राप्त होगी। धर्म कथाएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेस्बूक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।